Prashant Kishor ने मचाई खलबली, नीतीश लालू पर भड़के, bjp पर नरम। Bihar में क्या होगा खेल? लोकसभा चुनावों के लिए Bihar उन गिने चुने राज्यों में है जहां सबसे ज्यादा राजनीति हलचल देखने को मिल रही है। चूंकि दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव और दो हज़ार पच्चीस में Bihar में विधानसभा चुनाव होने की संभावना है, इसलिए राज्य के सभी दल दोनों चुनावों को ध्यान में रखकर तैयारी कर रहे हैं। वहीं इस लिस्ट में एक नेता ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी तक अपनी राजनीतिक पार्टी की घोषणा भी नहीं की है, लेकिन उन्हें लोकसभा चुनावों और विधानसभा चुनावों में बड़ा फैक्टर माना जा रहा है। जी हां, आपने बिल्कुल सही समझा, इनका नाम prashant kishor है। इस वीडियो में हम prashant kishor के बारे में चर्चा करेंगे कि कैसे उन्होंने मोदी पर नरम और लालू नीतीश पर गरम होकर राजनीतिक पंडितों को भी सोचने पर मजबूर कर दिया है। आपको बता दें कि prashant kishor अब चुनावी रणनीतिकार से आगे बढ़कर राजनेता बनने की राह पर हैं। हालांकि जदयू में रहकर वह राजनीति का स्वाद चख चुके हैं और इसका अनुभव उनके लिए कोई खास अच्छा नहीं रहा। वैसे वो इस समय किसी भी पार्टी में नहीं है और जन सुराज के नाम से पदयात्रा कर रहे हैं। इस दौरान उन्होंने कई बार केंद्र पर हमला बोला तो कई बार नीतीश और लालू पर भी बरसे, लेकिन जितनी तल्खी वो लालू और नीतीश के प्रति दिखाते हैं उतनी नाराजगी नरेंद्र मोदी से नहीं दिखती। अब सवाल यह है कि राजनीतिक पार्टी बनने से पहले prashant kishor का नीतीश और लालू परिवार पर ही हमला क्यों? देखें तो इसकी एक वजह यह हो सकती है कि वो खुद को पहले Bihar की क्षेत्रीय रणनीति में स्थापित करने की कोशिश में है। चूंकि राज्य में नीतीश और लालू के गठबंधन की सरकार है, इसलिए सत्ताधारी नेताओं पर हमला बोलकर वो खुद के लिए रास्ता बनाने में जुटे हुए हैं। हालांकि नीतीश के प्रति prashant kishor की तल्खी का एक कारण यह भी हो सकता है कि उन्हें जदयू से बाहर का रास्ता दिखाया था, जिसकी कसक अभी भी उनके मन में हो सकती है। इससे इतना तो साफ है कि चाहे बात सत्ता की हो या फिर पुराने मतभेद की, पर prashant kishor फिलहाल महागठबंधन सरकार पर नरम होते नहीं दिख रहे हैं। हालांकि मोदी के प्रति prashant kishor द्वारा थोड़ी नरमी दिखाना कभी-कभी लोगों को चौंका भी रहा है। कभी-कभी तो ऐसी भी चर्चा शुरू हो गई है कि prashant kishor bjp के साथ गठबंधन कर सकते हैं। वैसे भी नीतीश कुमार एन डी ए से बाहर हैं, इसलिए नीतीश कुमार के विरोधियों का bjp दोनों हाथों से स्वागत करेगी। देखें तो prashant kishor कह चुके हैं कि दो हज़ार चौबीस में मोदी को पी एम की कुर्सी से हटाना इतना आसान नहीं होने वाला है। उन्होंने तो विपक्ष को सावधान भी किया था कि कोई भी इस भ्रम में नहीं रहे कि लोग नाराज हैं और वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उखाड़ फेंकेंगे।
उन्होंने कहा था कि शायद मोदी हार जाए, लेकिन भाजपा कहीं नहीं जा रही है। ये पार्टी अगले कई दशकों तक लड़ती रहेगी। यानी कि prashant kishore का यह मानना है कि bjp काफी मजबूत हो चुकी है। हालांकि अब विपक्ष भी पूरी तरह से एकजुट नजर आ रहा है और अगर इंडिया गठबंधन ने पूरी ताकत के साथ दो हज़ार चौबीस में चुनाव लड़ा तो फिर bjp की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। खैर, दो हज़ार चौबीस में क्या होगा यह समय बताएगा, पर फिलहाल prashant kishor की नजरें bihar पर है, इसलिए वो मोदी और लालू परिवार पर हमला बोलने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रहे हैं। वैसे prashant kishor द्वारा खुद की राजनीतिक पार्टी नहीं बनाना भी लोगों को चौंका रहा है। इसकी वजह यह है कि ज्यादातर लोग राजनीतिक पार्टी पहले बनाते हैं, फिर इसके जनाधार को मजबूत करते हैं। इसके उल्टा prashant kishor लगातार अपना जनाधार बढ़ा रहे हैं, पर उन्होंने अपनी पार्टी की घोषणा नहीं की है। दरअसल prashant kishor का कहना है कि अभी वो जिस अभियान पर निकले हैं उसके पूरे होने के बाद ही पार्टी बनाने पर विचार करेंगे। उनके अनुसार अगर सब कुछ ठीक रहा तो वर्ष दो हज़ार पच्चीस में होने वाले विधानसभा चुनाव के पहले वो अपनी पार्टी की घोषणा करेंगे। देखें तो prashant kishor का मोदी के प्रति नरमी का एक कारण यह भी हो सकता है कि वो फिलहाल लोकसभा चुनाव में हाथ आजमाने के मूड में नजर नहीं आ रहे हैं। दूसरी तरफ लोकसभा चुनाव में bihar में मोदी और नीतीश के बीच जोरदार टक्कर की संभावना जताई जा रही है, इसलिए जिस रेस में वो है ही नहीं वहां वो मोदी पर हमला बोलकर नीतीश और लालू का काम आसान करना नहीं चाह रहे हैं। इस तरह prashant kishor इस वक्त सधी हुई राजनीति कर रहे हैं। अब देखना यह होगा कि prashant kishor कब तक अपनी राजनीतिक पार्टी की घोषणा करते हैं।